Hello everyone, myself Rajan और गाइज आज इस लेक्चर में हम लोग Exercise :8.1 के क्वेश्चन नंबर 6 को देखने वाले हैं। तो let's see. तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, क्वेश्चन है if angle A and angle B are acute angle, right. Angle A और एंगल बी क्या है, acute angle. Acute angle means होता है जो एंगल 90 डिग्री से कम है उन्हें जनरली एक्यूट एंगल के नाम से जाना जाता है, राइट। तो यहाँ पे जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, एंगल ए और एंगल बी एक्यूट एंगल है, right. Such that cos A equal to cos B, right. तो अनदर इंफॉर्मेशन है यहाँ पे cos A equal to cos B, right. तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो क्वेश्चन में दिया हुआ क्या है, angle A and angle B acute angle है and cos A equal to cos B है, राइट। तो वी हैव टू शो, हमें शो क्या करना है, प्रूफ क्या करना है, angle A equal to angle B, right. तो हमें इस क्वेश्चन में प्रूफ करना है angle A equal to angle B, right. तो सबसे पहले हम करेंगे क्या, सबसे पहले हम एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल का फॉर्मेशन करेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, राइट। तो angle triangle A B C एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल है, राइट, जिसमें एंगल सी, राइट, वो 90 डिग्री है, राइट। और जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो एंगल सी 90 डिग्री है और हमें पता है कि किसी भी ट्रायंगल के तीनों कोनों का सम होता है क्या, 180 डिग्री, राइट। और जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो एंगल सी जो है वो 90 डिग्री है, राइट। तो रिमेनिंग जो एंगल हैं, एंगल ए और एंगल बी, इनका सम क्या होगा, 90 डिग्री, राइट। रिमेनिंग एंगल का सम क्या होगा, 90 डिग्री। बट यदि हम एंगल ए और एंगल बी के सेपरेट वैल्यू की बात करें तो इस ए दोनों एंगल का सेपरेट वैल्यू 90 डिग्री से कम होगा, राइट। दैट्स वाई हम कह सकते हैं कि यहाँ पे एंगल ए और एंगल बी क्या है, एक्यूट एंगल है, राइट। अब यहाँ पे दूसरा जो इन्फॉर्मेशन गिवन है वो क्या गिवन है, cos A equal to cos B, right, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, राइट। तो यहाँ पे जैसा कि गिवन है cos A equal to cos B और एज वी नो कि कोस थीटा इक्वल टू क्या हो जाता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे cos A equal to base upon hypotenuse and cos B equal to base upon hypotenuse, right. अब यहाँ पे जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कोस ए में एंगल ए की बात की जाए, यदि हम इस ट्रायंगल में एंगल ए की बात करें तो एंगल ए का जो अपोजिट साइड होता है, राइट, सी बी, वो क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा। और इस एंगल का जो एडजेसेंट साइड होता है सी, राइट, वो क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा, राइट। एंड जो 90 डिग्री के अपोजिट में जो साइड होता है वो हाइपोटेनियस हो जाएगा, राइट। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, बेस, बेस कौन सा साइड हो जाएगा, एसी साइड, तो बेस के जगह हम एसी को पुट करेंगे, राइट। ठीक उसी प्रकार हाइपोटेनस कौन सा साइड हो जाएगा, ए बी साइड, तो हाइपोटेनस के जगह हम ए बी साइड को पुट करेंगे। तो इस प्रकार हमें कोस ए इक्वल टू क्या फाइंड हुआ, A C by A B, right. ठीक उसी प्रकार cos B, right, cos B में एंगल बी की बात की जा रही है, राइट। और यदि हम इस ट्रायंगल में एंगल बी की बात करें तो एंगल बी का जो अपोजिट साइड होता है ए सी, राइट, वो क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा, राइट। एंड एंगल बी का जो बगल वाला मीन्स सी बी, वो क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा, राइट। एंड जो 90 डिग्री के अपोजिट में जो साइड होता है ए बी, वो क्या हो जाएगा, हाइपोटेनियस, राइट। तो यहाँ पे बेस, बेस के जगह हम क्या पुट करेंगे, सी बी, राइट। तो बेस के जगह हमने सी बी को पुट कर दिया, राइट। ठीक उसी प्रकार हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस के जगह क्या पुट करेंगे, ए बी, राइट। तो हाइपोटेनियस के जगह हमने ए बी को पुट किया, राइट। तो इस प्रकार हमें कोस बी इक्वल टू क्या फाइंड हुआ, C B upon A B, right. तो इस प्रकार से हमें A C upon A B equal to C B upon A B find हुआ, राइट। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये इक्वेशन का हम यदि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो हमें क्या फाइंड होता है, तो by cross multiplication A C into A B equal to C B into A B, right. तो बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इस इक्वेशन का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो हमें A C into A B equal to C B into A B find होता है, राइट। तो जैसा कि आप इस इक्वेशन में देख पा रहे हो, ए बी दोनों साइड कॉमन है, राइट। तो ए बी से ए बी कैंसिल हो जाएगा, राइट। तो हमें रिमेनिंग क्या फाइंड हुआ, A C equal to C B, right. तो इस प्रकार हमें फाइनली, फाइनली क्या प्राप्त हुआ, A C equal to C B. और यदि हम इस ट्रायंगल में बात करें तो ए सी ए साइड हो जाएगा और सी बी ए साइड हो जाएगा, राइट। तो ये दोनों साइड्स क्या हैं, इक्वल हैं, राइट।
और जैसा कि हमें एक ट्रायंगल का प्रॉपर्टी पता है कि angles opposite to equal sides of a triangle are equal, means थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं। सपोज करते हैं ये एक ट्रायंगल है जिसका नेमिंग है X Y and Z, right. और इस ट्रायंगल में ये जो साइड्स हैं ये दोनों इक्वल हैं, राइट। तो हम कह सकते हैं अकॉर्डिंग टू ट्रायंगल प्रॉपर्टी कि ये दोनों साइड्स के जो सामने के एंगल्स हैं, राइट, वो भी एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे according to this triangle property, right. तो दैट्स वाई हम यहाँ पे कह सकते हैं, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा कि A C equal to C B means this side equal to this side, right. और हमें अकॉर्डिंग टू ट्रायंगल प्रॉपर्टी पता है कि इक्वल साइड्स के इक्वल साइड्स के सामने वाले जो एंगल्स होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, right. It means AC sides, AC side के सामने वाला angle, angle one, right, angle one equal to हम क्या लिख सकते हैं, सी बी साइड के सामने वाला एंगल, एंगल टू, राइट। फाइंड हुआ angle one equal to angle two, right. और जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो एंगल वन, एंगल वन किस एंगल को डिनोट कर रहा है, एंगल बी को। तो हम यहाँ पे एंगल वन के जगह एंगल बी लिखेंगे। एंड ठीक उसी प्रकार एंगल टू किस एंगल को डिनोट कर रहा है ट्रायंगल में, एंगल ए को, राइट। तो एंगल टू के जगह हम एंगल ए को लिखेंगे, राइट। तो इस प्रकार हमें क्या प्राप्त हुआ, angle B equal to angle A, right. तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि angle A equal to angle B, right. तो इस प्रकार से हम लोगों ने यहाँ पे finally angle A equal to angle B को प्रूव कर दिया। तो इस प्रकार से हम लोगों ने Exercise :8.1 के क्वेश्चन नंबर सिक्स को कवर कर लिया, राइट। तो थैंक्स फॉर वाचिंग गाइस।